कि जीतिंग के हम ये वादा करो कोशिस हमेशा ज्यादा करो किस्मत भी रोठे पर हिम्मत ना तूटे मजबूत इतना इरादा करो कैसे आप लोग उम्मीद है कि आप बढ़िया होंगे तो कल 2017 2017 2018 के पीवाई क्यू ठीक है प्रिवेसर को हम लोग कर रहे थे जिसमें हम 33 कोशन कर चुके थे 33 तक कर चुके थे अब इस 34 में हमें क्या करना कोशन अटेम करना है तो आईए बीना टाइम को देर करते हुए हम 34 को क का चुके आटेम करते हैं ठीक और वाकी तो हम्हें लगता है सब लोग मस्त होंगे जबरदस्त भागि इसकी को कोई भिक्यत प्राइब करें तो कमेट से में भीच वाला अंक सुन्य है मतलब भीच वाला अंक क्या सून्या और उनका योग 4 है कि कि यदि पर्थम और आंतिम अंकों का बिर्यमा इंटरचेंज करने पर बनी संख्या सवयं उसी संख्या से 890 से अधिकों तो पर्थम परत कैंतिम नंकों के बीच में अंतर तो मान लेते हैं यहां पर मान लेते हैं माना यूनिट डिजिट यूनिट डिजिट क्या होगा एक्स और बीच वाला जीरो है तो उससे कोई मतलब ही नहीं और अगर हम बनाएंगे तो नंबर क्या बनेगा हमारा नंबर अगर हम बनाएंगे तो नंबर हमारा बनेगा हंड्रेट वाला आ जाएगा तो यह क्या आ जाएगा हंड्रेट वाई क्या जाएगा 100 y बीच वाला हमारा 0 है तो 0 into 10 इससे कोई मतलब ही नहीं है और जो 1's हमारा हो जाएगा 1's में कितना 1 into x तो पुल मिला के यह जो नंबर हमारा आएगा कितना आएगा 100 y और प्लस कितना आएगा x 100 y plus x Queshion के according कहा जा रहा है जड़ इसको interchange किया जा रहा है क्या किया जा रहा Interchange जड़ इसको interchange कर दे रहे interchange interchange का यह का है अंको का क्या का रबिन में कर दे रहे 1गँ वाला जो है दाएः पी चला जा रहे तो यह interchange काने पर जो नंबर बनेगा यह आ जाय का 100 x plus का जाएगा य आएगा मतब जो यह काई पर है वह 100 पर चला जाएगा जो 100 पर हो कहां चला जाएगा एक आई डिजेट पर चला जाएगा मतब यूनिट्स अब कुशन के कोडिंग कह रहा है उसका अंतर बनी संख्या स्वैम संक्या से 108 अधिक है जो संक्या बनी है यह जो बनी संक्या हमारा हो जाए Milwaukee 506 प्लस Y उसंसे कित criticizing है वहमारी यह वाली संक्या है कि हमारे वाले संक्या एक सोट था में देख्या है तो यहां देखेंगे 100 x और प्लस y minus 100 y minus x is equal to 198 तो आ जाएगा 99 x और आ जाएगा minus 99 y is equal to 198 यहां तर यह कंडिशन आ गई तो उसके बाद अगला हम देखते हैं चेंज करके 99 कामल लेंगे 99 कामल लेंगे तो आ जाएगा x minus y is equal to 198 तो x minus y is equal to 198 divided by 99 तो यह आ जाएगा x minus y is equal to कितना आजाएगा, तो, यह एकस क्या है, एकस जो हमारी एक आई डिजिट थी, और वाई जो जो है, अन्रेट, तो पहली और लास्ट अंख्या का अंतर पूछा था में, परतम तथा अंत्र अंतर के बीच का अंतर किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा आगे मूग करते हैं कुशन नमबर थर्टी फाइब अब थर्टी फाइब क्या कह रहा है कि अरे क्या हो रहा है क्या हो रहा है किता है 139 मैं हम लोग देखते हैं इसमें लिका ह Nós इसमें लिका हुआ थिन सेंटिमेटर बुझजा वाले एक फ्तोस घंब के सबिब फल को पर रंग करके उससे सैंटिमेटर बुझा वाले उले किपने घंट में काटा जा सकत गया है कितने घनों में काटा है कि देखो तीन सेंटिमेटर वाला कि तो तीन सेंटिमेटर क्या करोगे और सब बराबर बराबर काट दो कि एक सेंटिमेटर एक सेंटिमेटर एक सेंटिमेटर एक सेंटिमेटर एक सेंटिमेटर एक अब इसी में क्या है हमारा ऐसा कुछ क्यूब बना हुआ कैसा ही बना तो जब इस तरीके से करेंगे तो यहां alternatively क्या होगा कि जब तीन सेंटिमेटर भुजा वाले किसी ठोज घंके फलक को फलकों को रंग कर उससे एक सेंटिमेटर भुजा वाले कितने छोटे घंव काटे जा सकते हैं छोटे घंव में कितने इसे घंव केवल दो रंग दो फलक रंगें होएं देखो जब इधर से देखेंगे दब दो साइट रंगा होगा तो यहां पर एक यह आ जाएगा यहां पर एक यह आ जाएगा दो ठीक है और एक इधर आ जाएगा टीन के एक दो और यह आ जाएगा तो तीन ऐसे तो कितने साइट टोटल इधर एक और यहीं सेम पर इधर लगेगा यहां अच्छी अंदर वाले में तो टीन गुले चार मराबर कितना जाएगा तो कितना जाएगा पर त्लिविशख बारां कितनी क्यों हो जाएगें बारां तिक है थर्टी सिक्स में कुशन नंबर थर्टी सिक्स हम आप लोगों को लगाना है लगाना इसलिए कि यह साथ सो से को उएक सब हमने हैजो जैसे साथ सो से मैं कुछ इंग्यमपल बता दे रहा हूं मैं कि वैसे करवा था तो अगर इसको दस लिखोगे इस्से बढ़ा इसे बड़ा सजाएगा 700 जर्सके बात आजाएगा 731 सा स्या स्व यह यह गां यह अनुन के सिंग घथे से करते कर दो खे एक पैट। निसका बनेंगा और यह आजाएगा तो इस तरीके से एक पैटन इसका बनेगा ऐसे पैटन बनेगे उन सभी पैटन को क्या एक पैटन फालो होगा उसमें सभी नंबर क्या लेना काउंट कर लेना टूटल पता चल जाएगा तो अब अगला हम देखते हैं यदि लेखनी पैंसिल लेखनी जो है पैंसिल का एक रिलेशन है और पैंसिल का रिलेशन किसे है मैं पूस्तक से है और पूस्तक का टोपी से तो पहना दो टूपी ठीक है कुश्चन से हिसाब से कर रहा है कि पैन जो है लेखनी का मतलब क्या है पैन इसको इंगलिस में देख लेते हैं पैन और पैंसिल में पैन और पैंसिल में ये रिलेशन है ठीक है और उसके बाद पैंसिल और बुक में ओर ये डिलेशन हैं इस वाले में फिरिक । पेंसिल और बुक में यह रिलेटेटन है और बुक और एट में कुछ त्रीके सी रिलेटन का düş तरीके से रिलेटन का में। तो यहांँ में फरुच्छ वजन आहила हैं। इस आलवेस गो पेन गिरेटर देन कैप कि यह अपोजट साइन ने क्यों इसरे से नहीं पेट कि बीच में क्या है यह लेस्टन आलेज दन और यह क्या है ग्रेटर देन Pen Less Than Book Pen Less Than Book Pen म reference Less Than Book यह बेटम खाल underneath Pen Less Than क्या है? बोक से Pencil Is Equal To Cap यह नहीं होगा Pencil Is Equal To Cap नहीं होगा Pencil Greater Than Cap Pencil Greater Than Cap क्योंकि यहाँ पर भी क्या आ जा रहा? P受сят Sign न आ रहा है हमारा answer किसा हो जाएगा? Pen Less Than Book के खै? किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आगे मूब करते हैं 37 के बाद 38 में एक पुस्तक बिक्रिता ने एक्स पर्ति रूपए पर्ति पुस्तक की दर्से भोगोल की यह ए पुस्तक के बीचे कितना बेचा एक्स रूपए के हिसाब से एक पुस्तक के तो एक्स इंटू ए तब एक्स से हो गया यह क्या हो गया भोगोल उसके बाद एक्स प्लस टू पर्ति पुस्तक की दर्से इतिहास एक्स प्लस टू मुल्टिप्लाइड वै ए प्लस टू यह किसका इतिहास तो मल्टिप्लाई करो XA प्लस 2X XA प्लस 2X 2A प्लस 4 उसके बाद X-2 परतिपोस्तक कि दर से गडित X-2 एंटू A-2 से गडित तो यह जाएगा XA XA और यह हो जाएगा –2X –2A –- प्लस 4 तो उसकी कुल बिक्री कितनी होगे डोल लो भोगोल इतिहास बड़ीत पहला क्या होगया XA प्लस XA प्लस 2X प्लस 2A प्लस 4 आगे भी ऐसे प्लस XA माइनस 2X माइनस 2A माइनस 2A से प्लस 2A माइनस 2X से प्लस 2A XA प्लस XA प्लस XA मतब कितना हो जाएगा 3XA 3XA और 4 प्लस 4 कितना हो जाएगा 8 तो 3XA प्लस 8 आंसर इस देट आंसर इस देट इसमें तो हमें लगता किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए और दिक्कत भी नहीं होगा क्योंकि यह कुशन क्या था आसानी था बस खाली क्या था वैरियेबिल में दिया हुआ था तो इससे कोई मतलब नहीं होता अगर वैरियेबिल में दिया हुआ आपको पैटर्न अगर पता है आपको गर तही यह लिएके प्ता हैं तो हम मल्टिप्लाई करते हैं कि करते हैं कि स्रीद्वस को साल कर सकते हैं ऑब कुश्원 नमबर हम लोग क्या करते हैं 39 कुश्चनreich करने के लिए कुर्ण के ओंकि 39 में क्या किसी 15 में 15 depends on नरेमें पंधरा राल गेदों डाल दो, रूस्के बाद, ृसक्राद, बीस बीस काली गेदें भी डाल दिया, लाल और काली गेदों को डालने के बाद, त्लेके, कहारा पर प्रतेख गेद पर य element या एक कांद डो या तीन की संख्या लिखी है, इसके बाद कह रहा है लाल गेंद गेदो की 20% पर संख्या एक और उनके 40% पर संख्या तीन लखे हुए एक बालफ या द्रिक्च या रेंडम ली एक गेद निकालता है या उस पर एक जीत जाता है उसके जीतने की प्राइक्टा क्या होगी निकालने की प्राइक्टा प्रॉबिल्टी जाओगी सबसे पहले तो यह देखेंगे किस में टोटल बाल कितने है 15 लाल और 20 काली तो टोटल बाल कितना हो जाएगा टोटल बाल कितना हो जाएगा वेराय की उनके 40 अबप 2 पर 30 लिख़ी उए सब्सक्राइब कि आने किलिंगे मेद ट्रीushat पर 1 average कि ओंउत बंदर्ण निकालेंगे 15 बाल में अगर total क्या है 100% है अपने आप में तो 100% में से 20%emic guard वाले पर क्या एक लिखा हुआ 40% पर क्या लिखा हुए है जिए और 40 WE 60 से समझ है 40 कितना हो जाएगा 60 इस शाठ परतिशत मेंद rist Bell had a pundra पुड हो जाएगा पंधर से 40 स्धोर में कितना हो जाएगा अ यह 0 से 0 कर जाएगा 15 चोक का 60 मतब 60 बटे 10 बराबर कितना मतब 6 कितने बाल आएंगे 6 इसी तरह से जो है टोटल नंबर आप बाल हो जाएंगे काली गेंट कितना है 45 परतिसत पर 2 तथा 30 परतिसत पर 3 लिखे होई कि एक बालक को याद्रिच निकरा जाता और उसे पर 3 की संख्या है यक काली की गेत को एक वदर संख्या बालक से जीच जाता तो उसे क्या हो अब एक या दो वाली भतेशी कि इसलेंगे ब्लेक बॉलड़ ब्लेक बॉल कितनी है मिएश खows तो एक या दो के संख्या में तीन के संख्या में संख्या में हमें बालग कितने जीतने की प्रप्रब्रब्रटी तो बीनिंग की प्रप्रब्रब्रब्र शोड़ा यहां पर छे एक बार निकालेगा तो छे प्लॉस चाव। और टोटल पोस्बिल्टी कितनी ती था 25 तो 25 को निचा करते हैं तो 16 अच्छा 20 20 अईथ 25 2005 तो आंस तो यहां तक हमें लगता किसे को कोई दिक्कत नहीं है आगे मूब करते हैं कि दो बैक्त ए और बी किसी बृत्या मार्ग पर दोलर हैं हैं प्रारंब में B जो है A से आगे है तथा उनकी इसे थी बृत के केंदर पर 30 डिगरी का कौन बनाती है जब A उस बिंदु पर पहुँच जाता है जो कि उसके प्रारंभिक बिंदु से द्यास्ता सम्मुख है मतर सामने है तब वह B से मिलता और B के चालो में क्या अनुपात है यदि होए एक समांचाल से दोड़र है अगे और B के चालो में क्या देख दो व्यक्ते ए और B किसी ब्रित्तिय हार मार्क पर दोड़ा दो सपोस्थ यहां से दोड़ना स्टार्ट कियों A और B A और B, B जो है A से आगे है, अगर A यहाँ पे है, तो B यहाँ पे आगे है, और यह उनकी इसे थी बिरित्र पर केके अंदर से कितना कूण बनाती हूँ? 30 डिगरी, यह बनाती है 30 डिगरी, जब A उस बिंद उपर पहुंच जाता है, जो कि उसके प्रारम्भिक बिंद के व्यासता सम्मुख, मतलब इसके सम्मुख क्या होगा, यही तो होगा सामने, यह वाला पॉइंट, तब वहाँ B से मिलता है, तब वह A और B की चालों की अनु बा 51 कि पहुँंच जाएतले मेरा, तो मतलब B यहाँ से पहरे पहुच जाएका, उसके बाद A इसके बाद यहां से आके पहुचेगा, इसका मतलब A का जो चालों होगा, यहां से यहां आएगा, यहां सामने से कम्प्लीट कर रहा तो A कि पहुच जाएगा, 180 गिरिक और B कि 30 आ गए है तो कितना हो जाएगा यो जाएगा 180 माइनस 30 तो आ जाएगा 180 माइनस 30 कितना जाएगा 150 000 कट गया तो यह आ जाएगा 18 रेशियो 15 तीन पच्छे 15 तीन छक रठारा तो क्या जाएगा चे रेश्यों 5 चे रेश्यों क्या दाएगा 5 ठीक है किसी को कोई दिक्कत नहीं इसमें ये कुश्ण बड़ा हासान है और इसमें आराम से इसको कर सकते हैं तो 40 के बाद हम लोग आते हैं कि होटीवन पर पूर्टी वन पूर्टी वन कहा गया बैई चालिस के बाद हम लोग फूर्टी वन इदा रहे हैं यह देखे किसी परिच्छा में पास होने के लिए एक विद्यार्थी को चालिस पतियसत अंक चाहिए मान लीजए कि उसे तीस अंक मिलते हैं तथा वह तीस अंक से अनुत्रीड हो जाता है तो परिच्छा में अधिक्तम अंके कितने होगी अगर कोई भी बन दाया 30 अंक मिलते हैं और 30 अंक से फेल हो जाता तो उसको कितना अंक किसका मतर्ब चाहिए 60 अंक तो माल लेते हैं अधिक्तना मंग मैक्सिमम नंबर एक्स तो एक्स का 40 पर तिसद बटे 100 बराबर कितना साथ हम एले 0 से 0 कड़ गया और इधर मौल्टिप्लाई होगा तो एक्स इपूल कितना होगा साथ कौड़े 6 बटे कितना तो दोस्य चान दो तिह 6 से तो आख सो hang कितना उसको अधिकता माँख पास ओने के लिए अधिकता मांग पास ओने एक balm किदना गाग सके है ठीक है clear किसी को कोई देखत नहीं नहीं ना के हाँ की खिला है जैंı तरह अ कोμεड़ आज़िए देखो कॲिषण नमबर 42 कॲिषण नमबर कुटी जेखो जया कुशन भी वाधला डाशान है इसमें कुश्षाह नहीं हाकी खेलने के लिए 19 लड़के और 14 हाक ईक पेंट पहने हुए देखे ग्यारा लोग क्या पहने हैं कमीज और चौदा लोग क्या पहने हैं पैन्ट तो कुछ ऐसे कॉमन लोग हैं जो क्या पहने हुए में एक भी लड़का ऐसा नहीं है इसने कमीज या हाकी ना पैना हो ना पैने हो पूरी वर्दी पैनने वर लड़कों चांशादने हो जाएगी तो आप और हाकी खेलने के लिए 19 लड़के आए हुए तो 35 माइनस 19 19 26 इसका मतरब 6 लोग ऐसे हैं जो पूरी वर्दी पहने लड़कों की संख्या कितने हैं 6 लोग क्या है पूरी वर्दी पहने हैं ऐसे कर लो जा इसको क्या मान लो एक्स मान के कल दो यह इधर बचेगा कितना 11 माइनस एक्स और यह आजाएगा 14 माइनस एक्स तो 11 माइनस एक्स 14 माइनस एक्स करके कल दो तब लिए तुमारा गया जाएगा या सीधा सीधा कुशन यही है कुछन नंबर 42 के बाद कुछन नंबर 43 में हम लोग चलते हैं और कुछन नंबर 43 हमें रगता है कि बढ़िया को पढ़ो नीचे दीजी जानकारी को पढ़िए और उसके पस्ताथ आने वाले पुछा परसनल के उत्तर देजिए बताओ छे परसन इसमें है और सही से इसको लगाना है ठीक है कि ko के अबी सी और डी शात्र हैं वह चार विभिन सहहरों पीकीव और आ ररेस् के अनिवारता इसे करम में नहीं हो पड़ रहा है। वह साइन्स स्कालेश, सिर्ध कामर्स प्ंद वसलब और कि अधोगे एक तरफ स्टुडेंट लिखेंगे इसमें सब्सेव पैटरन ही बनाना सबसे में हैं जो चलो एक तरह हम लोग क्या लिखेंगे इस टूटेंट लिखेंगे तो लिख लो इस्टूटेंट एक तरह हम नहीं देखा एक सिटी असे बाद अगला काना हमने बता है पॉल इस सॉट में लिख रहे हैं उसका लगाल है इसके यह हमारे सारे बट अब इस्टूडेंट कितने एबी सीटी चार है ना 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 गरबल मत होना अरे क्या हो रहा है क्या करते है या चलो फेंचे निकल देखें बजान मेंट है ठीक है ऐसे चार बॉक्स बना लेते हैं ठीक है ज्यादा बनगे क्या है चलो देखो इस्टूडेंट मेंशन कर दे रहे हैं A, B , C , चार स्टूडेंट आप इसमें कह रहा है देखो डी असम में पढ़ रहा है, डी कहां पढ़ रहा है, असम में पढ़ रहा है, असम में जब डी पढ़ रहा है, तो असम लिखो, इसको यहीं कर लेते हैं, असम, इससे लिखने का मतलब क्या है, तो रहा क्लिए रहा है, डी असम में पढ़ रहा है आठ्स कालेश सहर एस में एस में है जो राजस्थान में इस्थित है अभी सिटी नहीं पता है और वे स्टूडेंट भी नहीं पता है अगला देखते हैं एक कामर्स कालेश में पढ़ रहा है कालेश का क्या नाम है पॉमर्स, एका पता चल गया ना, बी सहर क्यों में पढ़ रहा, बी किस सहर में पढ़ रहा, क्यों में पढ़ रहा, साइंस कालेज केरल में इस्थित है, साइंस कालेज केरल में से यह हो गया, अब अपने पास सीटी कितनी थी, पी क्यों आर, जिसमें से क्यों का प्लेश हो गया, अब हम यहां पर देखते हैं, एक जगह बसता है, क्योंकि, आर्ट्स कालेज सहर, एस महें जवराजस्थान में, तो देखो, आर्ट्स कालेज सहर एस, क्या हो जाएगा, आर्ट्स, और यह हो जाएगा, पाजिस्थार, ठीक है, बचा अपने पास असम हो गया, यह हो गया, साइन्स कालेज केरल में इस्तित है, साइन्स कालेज केरला में इस्तित है, साइन्स कालेज केरला में इस्तित थै, अब यहां पर देखो, यहां पर यह बन जाएगा तुमारा, साइन्स, यह, साइन्स आई हो जाएगा केरिला तो बचा तुम्हारे के पास क्या है गुजराथ यहां पर चीज़े डिफाइन नहीं है तो यहां पर लिख ले रहे हैं और आर्ट सिटीज सब्जेक्ट क्या बच रहा है कामर साइन्स आर्ट एक बच रहा है इंजीनियर क्या बच रहा है इंजीनियर ठीक है आप यहां पर देखते हैं यह पढ़ रहा है यह कहां पढ़ रहा है यह पढ़ रहा है यह पढ़ रहा है राजिस्थान में गुजरात में सहर क्यू में केर्ला में यह कहां पढ़ रहा है यह पढ़ रहा है गुजरात में तो अगला देखते हैं 43 के बाद 44 साइंस कालेज इस्थित है सहर क्यूं में सहर एस में सहर आर में तो साइंस कालेज कहा है क्यूं सहर में सहर क्यूं में तो उसके बाद सी पढ़ रहा है सी कहां पढ़ रहा है साइंस कालेज में राजिस्थान में सी राजिस्थान में पढ़ रहा है गुजरात में पढ़ रहा है सहर क्यूं में पढ़ रहा है तो सी कहां पढ़ रहा है राजिस्थान में कहां पढ़ B saher S में नहीं पढ़ रहा है, D saher S में नहीं पढ़ रहा है, B और S नहीं है तो यह गलद हो गए, ओंसाइक साइँ , A सॉईन साइन्स साइन्स CHAKALGE में कालेश میں पढ़ रहा है, A कारस्फ कालेश में पढ़ रहा है A GARL में पढ़ रहा है, A GUDRAT में पढ़ रहा है डी जो ᥼ह है इसमें नहीं पड़ रहा है डी और नहीं बोलड़ा नहीं तो यह वहारा था है में तो यह भी हमारा क्या है 48 नबर देखान निम लिखित कतों में से कौन सा A good in Engineering College असम में इस्थित् है? सहर क्यों असम में इस्थित है n还? से केरल पढ़ रहा है सी राजस्थान में पढ़ रहा है बी गुजराद में पढ़ रहा बी नहीं किरला में पढ़ रहा तो यह फोटी एट कुशन हो गे और इसमें चार्ज्च का थ्वड़ा इस स्योगत बहुत नहिंग तो इसके बाद देखते हैं आगे 48 के बाद हम लोग 49 में जैकने 48 हो गया 49 पैसेज ही है 49 के बाद 50 भी हमारा पैसेज ही है 51 भी पैसेज है 52 भी पैसेज है 53 54 यह भी पैसेज ही है एक पिनेट 55 भी पैसेज ही है 56 भी पैसेज है 57 57 से क्या है पूशन है 57 से पूशन ले चाहिए चलो इसको लगाओ तुम लोग इसको लगाओ इसको मैं साफ करूं सकता है ने टेंड के लिन करते हैं ठीक है चलो लेखो तो इसी में क्या देखेंगे कोशन नंबर 57 देखो लगा लिया कुछ लगा किसी का देखो कोई दुकांदार किसी वस्त को 40 में बेज कर यक्परसेंट का लाव कमाता है इस लाव कमाने के बाद क्या करता है तथा पी जब वह उस वस्त को 20 रुपे में बेजता है तो उसे उतने ही प्रतिस्त के हानी होती है तो वस्त का मूल लागत बताना है उतर नहीं प्रतिसत का मॉल्म हूते हैं तो सलिंग प्राइज क्या है SP क्या है आर्टिकल का स्प चालिस रुपे अ चब चलेस रुपे में बेजता है तो इसको प्रॉफिट एतना होता है लोगोि toiji किदना जाएगा क्वास प्रेस कочно आ एगा किए कि झी यदा जाएगा 14 melhores Emerald upon 200 पॉप क्लेस को एक्स को जो क्जोर मिündला क्या जाएगा ये अजयर ए अजयर पॉप कि फर лज एक्स ठीक है परास प्राइज कि अब उसके बाद अगेन कह रहा है जब इसको बीस रुपए बेचा जाता है तो इसे कितने पर से थान की लास होती है अगेन जो इसका सेलिंग पर यह होता है स्पी बीस रुपए अब बीस रुपए पर इसको लॉस होता है उतने होता है जितना उसको प्रॉफिट हुआ है एक्स पर्सेंट के क्या होता है लॉस होता है जब एक्स पर्सेंट की लॉस होती है तो इसकी सीपी कितनी हो जाएगी ड थो हजार हमडेड माइनस यह हमेन मजवेस तो यहाँ पर जौ सी पी है और यहाँ पर जो सीपी दौनों को क्या कर लेंगे क्ईक वैलेट कर लेंगे consistent साफ इस अधोनों सिल चाम को एकूल करने के लिए क्या करेंगे यह लेखेंगे दो तो determined बटे 100 माइनस X is equal to 4000 बटे 100 प्लस यह कड़ जाएगा तो इधर आएगा एक इधर आएगा तो ठीक है तो इधरी सॉल्ब करते हैं तो इधर तो बचा नहीं तो इधर इधर यह इसका क्रोस म्ल्टिप्लाई इधर कल लोगतर दो आएगा अघंडरेड अघंडड प्लस एक्स इधिकोल टो आजएगा 200 earlier 2x 2x इधर आजाएगा तो यह हो जाएगा 3x is equal to कितना आजाएगा 200 minus 100 कितना आजाएगा 100 तो x is equal to आजाएगा 100 by अब x is equal to 100 by 3 यह क्या आया हमारा profit आया और इतने हमारा क्या आया loss आया अब इसको हमें cp निकाल लेंगे लिए क्या करना पड़ेगा cp निकाल लेंगे हम लोग क्या करेंगे इजा लिख ले रहे तो cast price चाहे इसमें रख दो किसी में भी रख दो पहले वाले दूसरे आलम किसी तो cp is equal to कितना आएगा cp is equal to हम लोग करेंगे यहाँ पर चालिस पहले वाले में रख दो अंडेड अपन अंडेड प्लस अंडेड बाई थ्रे तो यह हो जाएगा 4000 और यह हो जाएगा 300 cross multiply 300 plus 100 कितना 400 by 3 तो यह कट जाएगा कितना आएगा 10 आ जाएगा तो को मिला के यह 10 by 1 by 3 या इसी को लिक्षन के 10 तो अब यहां पे जो हमारा आंसर सही होगा क्या हो जाएगा थर्टी रूपीज किसी को कोई दिक्कत नहीं न किसी को कोई दिक्कत वो तो बताओ नहीं हो तो कोई करते हैं तो कि चार्जी नहीं बचा वह तो कुछ 59 तक करवा दे रहे हैं अंके बात 58 हम लोग देख रहा हुआ हुआ है चलो 58 करो हो गया है कर लेते हैं इसको से तो 58 में क्या कह रहा है कि हो गया किसी कि किसी ब्रित की पर समान दूरी को 24 बिंदों है देखो कि कमान दूरी पर 24 बिंदों है एक दो तीन चार पांट शे साथ आठ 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 दस चारह बारा तेरह सोड़ा पंदरह सोला सत्तरह ठारह उन्हें बीस उत्तीस बाइस तैस चौविस इस तरह से हमने क्या किए 24 डाट कर लिया अब जब 24 डाट हमने कर लिया तो हर आठ आठ बिंदों पर मिला कि एक अपना बना लेते हैं तो कह रहा है इन में से सीर्स के रूप में तीन बिंदों को समुझे में अधिक्तम कितने किसर्स का कितने बिंदों मिलाते हैं मिलाने के बाद क्या बन जायका अब इस में से क्या करना आठ अट बिंदों को अलग क है इस आप यहां से एक बिंदा दो दो जैकंदर दो दो थीन दूट चार बिर पांच मेंट 7 बिंद यहां सखी तो उसके बाद एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ पर एक ऐसे मिलाओ तो इस तरीके से आठ बिन्द पर क्या करेंगे या तो ऐसे आठ तुम कर लो या तुमारे पास 24 बंद है और हर तीन बिन्द मिलाके एक हमारे इसे हमारे आप कि यहां पर देखो 59 देख लेता है इस ने बहुत ज्यादा खुछ है नहीं कि 59 देख लो श्च 2026 तो श्याणनवे देखो इसमें कैं कि जितना भी पैटर्न है इन सभी में शवी में अगले पैटर्न में 28 दिन दो 28 करते चले जाओ अगले पैटर्न में तो 26 दो पंचानन्वे में कि एगर हम जोड़ेंगी 28 दिन तुमारा क्या आई जागा पच्चीस तेन च्छानवे मारा आ जाएगा अप्सानीज देख लेते हैं अभी तुरन देख लेते हैं पांस सेंटिमेटर बिकरण के आयत को फिट करने के लिए बारा समान वर्गों को लखा गया है अगर यह अगर यह बचा नहीं बचान इसको फटा फटा किसी में हैं है डागनल क्या होता है है इसका अगर यह अगर यह ऐल है और यह बीए तो इसका डिगनल क्या होगा गई अगान रूड स्पार प्लस बीज़ार अब डाइगेनल तुम्हें निकालने लिए क्या क्योंकि डाइगेनल दिया हुआ है तो यह पांच पांच का अंडरूड अठाएंगे तो पांच का स्पार आजाएगा और यह स्वाइब rat चिलिक कितना प्रसा यही तो आहेगा अब यह पत्चीस क्राम आएगा सबको जी कि में अगर स्वाइगा यह पच्छर अगर लंबाई कितना हो को यह कितना हो तीन प्रस पत्चीस में कुड़र में थख हो। कि सोला प्रस में physically अब इसमें देखो पत्चीस की बात हो गए इसका मतब हम पर पुरता चल लग जया कि एली जुकल टू कितना है तीन तभी तो आएगा डाइगनल पांच यह आज आएगा कि चार यह कितना है चार तीन कटर प्लेण लोग पर इरिया कितना निकल क्या आएगा अब इसको स्कॉइर के फाम में करना है इसको इसको क्या करना आ से स्क्वाइर के साम में कटिंग करना है तो स्क्वाइर का एरिया कितना होचा है स्क्वाइर का यह रेक्टेंगल का था तो कितना होजाएगा साइड स्क्वाइर इतना होजाएगा तो साइड स्क्वाइर टोटल कितना बनाना बारा ठीक है परतिक निकर्ट वर्थी और एरिया कितना टोटल तो बारा से बारा कट जाएगा तो A is equal to कितना जाएगा वन तो A is equal to कितना जाएगा कुल मिलाके वन वर्ग centimeter square answer is that आपसा number C ठीक है तो question number 60 तक हम लोगों निकल लिया है इसके बाद हम लोग देखते हैं कि इसमें अगर कुछ question होगा रहा 60 60 के बाद कुछ question जो बचे हुए है साथ यह एक दिन में इसको करवा दूँगा कोई दिक्कत नहीं होगा ठीक है बाकी यह है कि जितना जल्दी हो सगे तुम लोग फटा-फट question करो और इसको करो इसका दूसरा जो है अभी हम चार्ज करके इसको भी upload कर देते हैं इसका अगला lecture ठीक है किसको कोई दिक्कत नही थांक दयुक्त नहीं